अब हम बात करते हैं लियो सिंग राशी वालों के बारे में कि सिंग राशी वाले प्यार में कैसे होते हैं और बाई सिंग राशी वाले जो है देखो बादोर होते हैं जीवन में बड़िया बाववली होते हैं बर्चे बड़ी बिल्डर होते हैं लोगों को इनको देखके डर सड़ लगता है और फर्सサइट जो अबहुत ही बड़ी बता दीर बाइड होती in ते बाटी तरफ लेकिन फ्रत टाय ने को धियार में थोड़े वेकूफ फी होते हैं और एंसिक्रव्log भी होते इसके बारे में बात करते हैं तो शुरू करते हैं यहां पर रेंबू दिख रहा था अभी आपको यहां पर राशी चेंज करेंगे जैसे लियों का हम बताएंगे मेश राशी वालों के साथ में अगर शुरू होता है तो कैसा रहेगा मेश राशी वालों के साथ में अगर शु जाद हो ठीक है यह हो मांगेंगे तो इस तरह का जो है संगर्सवा कर चलता रहेगा इस relationship में दूसरा है टॉरस लियो और टॉरस के बीच में यानि कि सिंग राशी और व्रिशब राशी के बीच में कैसा रहेगा बहुत ही beautiful couple बहुत ही शानदार couple लगेगा यह बहुत ही जो है जो डिखने वाली होगी जो real life के जो issues है जो जिन्दगी में बाकी के issues है इनके अपने इशु तो कहां होंगे जिन्दगी में जिनको solve करना पड़ेगा लेकिन जो बाकी दुनिया जो create issues उनकी भर्मार होगी वह बहुत ज्यादा होंगे तो इसलिए जो है ऐसा लगता है कि वह जो है थोड़ा सा यहां पर आपको देखना पड़ेगा क्या ऐसा हिसाब किताब है ठीक है next है हमारे पास में जैन्ना है मिथन राशी वाले मिथन राशी वाले या तो वह एक दूसर राशी वाले हैं वह पजैसिव होंगे इस relationship में और मिथन राशी वाले वो flirt होंगे और insecurity किसी की भी तरफ से हो उसको जो है थोड़ा सा देखना पड़ेगा मले थोड़ा सा उसको काभू में करना पड़ेगा next है हमारे पास में आपके लिए करक राशी वाले सिंगर और करक राशी वालोंगा है इसाब किताब कैसा रहेगा बड़े रहेगा यहां पर दोनों को attention चाहिए करक राशी वाले जब आपको attention देंगे बड़े है थरीके से और और दोनों को एक दूसरे से प्यार हो जाएगा इसी चक्कर में next है हमारे बास में सिंग राशी वाले आपस में यहां पर देखो यहां तो एहम का टकराव होगा और यहां पर वो mutual attraction बहुत ही तगड़ा होने वाला है ठीक है लेकिन लड़ाई इस बात कि रहेगी कि boss कौन है इस relationship में किसकी चलती है अगर शादी भी हो गई तो किसकी चलेगी घर में ठीक है obviously आपकी पतनी की चलेगी इसम अब हम बात करते हैं कन्याराशी वालों की कि कैगर सिंग और कन्याराशी वाले मिलते है तो क्या होगा यह थोड़ा सा mismatch है यहां पर हालां कि कन्या राशी वालों को वीर पूरुश है लेकिन यो इतनवी वीर नहीं है जिनमें कुछ भावनाएं ना हूँ ठीक है लाते हैंगे वे इन्मों कुछ भावना ये तो होनी चाहिए और इनके पास टाइम भी होना चाहिए अपने हमारे लिए लेकिन जो वो साइल लगता है कि नहीं है और दोनों गाम इसमेश यहां पर ये बन रहा है नेक्स्ट है हमारे पास में तुलाराशी वाले तुलाराशी वालों का जो संबन्द है वो यह जो relationship है यह कारेस्थल से शुरू होगा यानि कि workplace romance होगा यह जहां पर एक दूसरे को समझना शुरू करेंगे और काम के सिलसले में ही एक दूसरे के करीब आएंगे और यह जो connection है यह जो है इसमें शादी भी होगी इसमें जो है यह बहुत ही लंबा चलेगा ठीक है यह लंबा के चलेगा शादी होगी तो जीवन भर चलेगा फिर तो यह ठीक है नेक्स हम बात करते हैं Scorpio व्रश्चिक राशी वालों की यह बहुत ही intense relationship है बहुत ही जो है खास relationship है जिसमें सब कुछ होगा passion है drama है जिसमें सब कुछ है व्रश्चिक रा और यह जो है यहाँ पर सिंग राशी वालों को इनका addiction भी हो सकता है कि हमें छोड़के कहीं मत जाओ आपको अपनी आखों के सामने रखेंगे और उसमें यह होगा कि धीमें धीमें आपका space खतम होना शुरू हुआ बाकी की कहानी मैं आपको नहीं मताऊंगा बाकी आप यहाँ पर असली प्यार है यहाँ बिल्कुल ठीक है असली प्यार है लेगन यहाँ पर दिक्कत क्या है धनुराशी वाले freedom चाहते हैं धनुराशी वाले highly ambitious हैं वो भी अपने ambition में बनना चाहते हैं और और यह जो सिंग राशी वाले हैं यह कहते हैं हमें छोड़के कहीं मत ज भीड़ा, सा टकराओ, यहाँ पर बंता है, लेकिन यह रियल लव मैच है, बढ़िया मैच है, ठीक है, नेट्स डम बात करते हैं आपके लिए, الرाजी वालोके साथ में scripture होगा, तो जो है एक दूसरे को समझने में यह लगी टाइम लगेगा क्यूंकि दो अलग अलग तरह के सिस्थम है एक वीर पोरोस हैं और एक जो है सपनों में डूपे हुए हैं मकर राशी वाले सपनों में डूपे हुए हैं और तो दोनों को थोड़ा सा बैठके बात करनी पड़ेगी तब जाकर के मामला कुछ समझ में आयगा के भी यहां पर क्या हो रहा है next है हमारे कास में कुम राशी वाले कुम राशी वाले वह आपकी लाइफ में आप समय में बड़े होंगे और दो अलग अलग तरह के साइन है यहां पर भी जो है आप सिंग राशी वाले कुम राशी वालों को एकदम से भाव नहीं देते लेकिन कुम राशी वाले इनकी life में जगा बनाते हैं धीमे धीमे और धीमे धीमे जगा बनाते हैं और फिर उनको समझाना शुरू करते हैं कुम राशी वाले उन-sing राशी वालोंगा ब्रैनवाश कर देंगे पूरी तरीके से इस relationship के अंदर यह मान के चल लीजे सिंग राशी वाले अनके गुर्ण गान के रावा कुछ नहीं करें संग को Work से भर पूर है अब क्यों तब अलग तरह के लोग है एक युद्धा और एक यहां प Ε gonna मरें यहाँ भी नुमेंटह। Gibbs समझ भर इसको ठार इस बार समझ में इसको प्रेईं की भासल संझ घोड़ाए के लिए फोड़ा सा टीम लगेगा लेकिन सब्सक्राइब व्यवाले ऐसा नहीं होता अच्छे जो है फॉलन होते हैं यह ऐसी बात नहीं हैं कि आह apert वो समझांगे तो इसाम आ आजाएगा अपके लिए हमें सबसे बढ़िया कौन सा रहेगा बई सबसे बढ़िया आपके लिए हैं निथम राशी के लोग और जो है यह जो धनु राशी के लोग यह इन में से आपको कोई भी अगर आपकी लाइफ में आता है तो यह जो है बहुत ही शांदार रिलेशन्शेप है और I hope you all the best और अपना best enjoy करें life में and wish you all the best हमारा चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर लें thank you thank you very much indeed and God bless